नमस्कार। प्राइवेट स्कूल का रिजल्ट क्लियर करने को लेकर Private School Association, जो कि जम्मू कश्मीर की एसोसिएशन है, वो एजुकेशन डिपार्टमेंट पर रिश्वत लेने का आरोप लगा रही हैं। इस समय मेरे साथ Reasi Private School Association के कुछ अधिकारी हैं, उनसे बातचीत करेंगे, क्योंकि जब ये आरोप लगे, एक प्रदर्शन भी उधमपुर में हुआ, उधमपुर का ही ये पूरा मामला है, और उसके बाद अलग-अलग स्थानों पर इसको लेकर Private School Association ने अपना विरोध जो है वो दर्ज करवाया है। इनसे बातचीत करेंगे। आज रियासी के जो Private School Association के अधिकारी हैं वो भी इकट्ठा हुए हैं और इस पर चर्चा की गई है और अपना विरोध दर्ज करवाया जा रहा है। सर, स्वागत है आपका। थोड़ा आप अपना इंट्रोडक्शन भी दे दें और पूरा क्या मामला था और उसके बाद क्या अलग-अलग स्थानों में आपके द्वारा विरोध जताया जा रहा है?
धन्यवाद अंचित जी। आज उसी सिलसिले में हमने रियासी डिस्ट्रिक्ट में मीटिंग की। वहाँ पे हमारे काफ़ी मेंबर्स मौजूद थे और उस मीटिंग में हमने फिर यही डिसाइड किया कि हम भी अपना विरोध दिखाएंगे और उसके लिए फिर हमने सोचा कि आपके माध्यम से इस बात को रखा जाए, इसलिए आपका धन्यवाद कि आपने भी समय निकाला।
पूरा मामला क्या था, कब का मामला है, क्या मामला हुआ था, Result क्लियर करने को लेकर क्या पैसों की मांग की गई थी और किनके द्वारा पैसों की मांग की गई थी?
जैसा उधमपुर में इंसिडेंट हुआ, वहाँ पे वहाँ के जो सीईओ हैं उन्होंने ऑथोराइज़ किया Government Girl High Secondary School के प्रिंसिपल को रिज़ल्ट वेरीफाई करने के लिए, जबकि मुझे लगता है कि ये शायद फर्स्ट टाइम ऐसा किया गया, नहीं तो रिज़ल्ट कंफर्म करवाना हो तो वो हाई और हाई सेकेंडरी के स्कूलों के लिए रहता है कि वो सीईओ ऑफिस में ही सीईओज करेंगे या डिप्टी सीईओज करेंगे कंफर्म, लेकिन वहाँ पे ये किया गया। उन्होंने स्कूल वालों के रिकॉर्ड मंगवाए, सब करने लगे, लेकिन धीरे धीरे जैसे हमने देखा 6 तारीख को वहाँ प्रदर्शन हुआ, फिर 7 को और ज़्यादा उसमें और स्कूल वाले भी शामिल हुए, उन लोगों ने भी प्रदर्शन किया और बताया कि भाई किस तरीके से उनसे वहाँ पे मांग की जा रही है रिज़ल्ट कंफर्म करने के लिए। ये हम सब के लिए बड़ी एक हैरानी की बात थी कि भाई अब रिज़ल्ट कंफर्म करने के लिए भी इस तरीके से मांगें की जा रही हैं और ये सिस्टम अपनाया जा रहा है, जो कि हम उसकी बड़ी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं अपने रियासी डिस्ट्रिक्ट की तरफ से। और अब उसमें जो उनको क्यों इस तरीके से तंग किया जाने लगा कि जैसे कि रिज़ल्ट कंफर्म कराने के लिए रहता है कि उसमें हमें एक तो परमिशन होना चाहिए स्कूल को पास, दूसरा जो पिछले साल का रिज़ल्ट कंफर्म हुआ हो वो चाहिए उसकी डिटेल, फिर जो फर्स्ट क्लास में बच्चे हमारे नए सेशन में एंटर होते हैं तो उनके डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट वो चेक किए जाते हैं, या और किसी दूसरे स्कूल से कोई बच्चा आपके पास एडमिशन लेता है तो उसका भी जो सर्टिफिकेट है वो चेक किया जाता है आपके एडमिशन रजिस्टर के साथ। तो यही फॉर्मेलिटी जो है वो मांगी जाती थी। इस बार एक और उसमें ऐड की गई थी कि आधारशिला भी आपने उसमें नोट करनी है। तो वो सब स्कूल वालों ने हाँ वो ऑनलाइन करने के लिए उसका हाँ तो वो सारा होने के बाद जब उनके पास जैसे उसमें हमने देखा और अपने उधमपुर के साथियों से सुना जब हमने तो उन्होंने बताया कि उनसे और तरीके की भी जो है इंफॉर्मेशन मांगना शुरू कर दी जो कि आपको परमिशन लेने के टाइम वो फ़ाइल बनती है उस तरीके की फॉर्मेलिटी उनसे मांगना शुरू की।
यानी कि बच्चों का डाटा जो था वो भी दिखाना था कि प्रॉपर मेंटेन आपने रखा नहीं है। ऐसा इसलिए किया जा रहा था कि पैसे मांग सकें, ये आरोप है आप।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो इसीलिए क्योंकि वो चीज़ तो थी नहीं। डायरेक्टर जब एक स्कूल एजुकेशन का एक आर्डर निकाल रहा है आपका रिज़ल्ट कंफर्म करने के लिए जो फॉर्मेलिटी उसमें देखनी है उसके अलावा ऐसे और क्यों मांगा मतलब कोई मांग सकता है? ये चीज़ तो गलत है बिल्कुल। लेकिन वो यही था कि इनको तंग करेंगे किसी तरीके से और उसमें कुछ साथी जो थे उसमें फंस भी गए। उन्होंने दिया भी जैसे कि उसमें बताया गया। और अभी तक
लेकिन लेकिन यहाँ मैं आपको टोकूँगा, आप शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं, आपका काम जो है बच्चों को पढ़ाना है और ऐसी गलत चीज़ों के खिलाफ कहीं ना कहीं आपको बच्चों को सिखाना है। लेकिन ऐसे में अगर शिक्षा से जुड़े लोग ही आपके प्राइवेट स्कूल के प्रिंसिपल, चेयरमैन या फिर और अधिकारी जो हैं वो पैसे दे रहे हैं, ये आपने भी माना है और जो प्रदर्शन आपने जिक्र किया दस दिन करीब आठ नौ दस दिन पहले हुआ था, उसमें भी उन्होंने माना है कि कुछ लोगों ने दिया भी है। तो देना कहाँ तक आपको लगता है लाजमी है?
गलत
जितना भी अगर दबाव हो आपको फॉर्मेलिटी पूरी करके देनी है, देना आप गलत कहेंगे, देना नहीं चाहिए था क्योंकि इससे बढ़ावा मिलेगा करप्शन अगर दिया है।
गलत गलत। बिल्कुल बिल्कुल नहीं देना चाहिए था बिल्कुल नहीं देना चाहिए था लेकिन क्या मे भी हो सकता है उनकी क्या उसमें मजबूरियाँ रही होगी किस तरीके से? हम तो इसके खिलाफ हैं और ऐसे हमारी डिस्ट्रिक्ट Reasi में हमारे यहाँ के हमारे जो डीपीओ थे उन्होंने हमारे रिज़ल्ट कंफर्म किए डिप्टी सीईओ कोई इस तरीके से नहीं हुआ पूरी उन्होंने वही फॉर्मेलिटीज़ दी जो डायरेक्टर एजुकेशन का आर्डर था। लेकिन वहाँ पे ऐसा किया गया और एक प्रिंसिपल के द्वारा तंग किया गया जबकि वो चीज़ सीईओ ऑफिस में रहनी चाहिए थी अंडर सीईओ होना चाहिए था सब कुछ। और अब भी जबकि उसके ऊपर संज्ञान लेते हुए सीईओज ने वो वेरिफिकेशन ऑथेंटिकेशन करने का जो आर्डर था वो विड्रा कर लिया है। अपने पास अपने कर लिया लेकिन अभी भी दस दिन बीत गए हैं बट वो result कंफर्म अभी भी उन स्कूलों का नहीं हुआ है।
यानी कि प्रदर्शन करने के बाद ये जो उसका असर हुआ वो पावर्स जो है अपने पास ही रखी हैं, लेकिन जो काम था वो अभी भी नहीं हुआ, Result क्लियर नहीं हुआ जिस स्कूल का ये मुद्दा था उस स्कूल का अभी।
अभी भी अभी अभी। उस स्कूल के छोड़ के चार पांच स्कूल और हैं जिनको जो उसमें सामने आए थे। मे बी अब उसमें क्या इंटेंशंस हैं सीईओ साहब की, वो क्यों उसमें देरी कर रहे हैं, क्योंकि इसमें देखो बच्चों के फ्यूचर जुड़ा रहता है। बच्चों कुछ टीसी लेके दूसरे स्कूलों में जाना होता है, उनकी एडमिशन्स होनी होती है। अगर result कंफर्म नहीं होगा तो सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा तो बच्चा दूसरे स्कूल में जाने में उसको मुश्किल होगी। तो ये काम जो कि हो जाना चाहिए था अप्रैल में, ज़्यादा से ज़्यादा मान के चलो मई फर्स्ट वीक तक, लेकिन ये चला गया हमारा अब जून जा रहा है और सोचें अब उसके आगे फिर किस तरीके से, तो क्या वहाँ भी कुछ इस तरीके से है। हम ये डायरेक्टर स्कूल
आपने मालूम करने की कोशिश की है, पता करने की कोशिश की कि आखिर क्यों अभी तक Result क्लियर नहीं हुआ है, या जिनका भी स्कूल था उनसे आपने बातचीत की है कि उन्होंने अप्रोच किया है तो क्या कहा जा रहा है अधिकारियों द्वारा?
उन्होंने यही कहा कि भाई अब सीईओ ऑफिस में हमारे Result चले गए हैं। मैं आज भी उनसे बात कर रहा था, यही पूछ रहा था कि आप कंफर्म हो गए कि नहीं हुए। उन्होंने कहा नहीं। मैंने कहा चलो हम Reasi में भी अपनी बैठक कर रहे हैं प्राइवेट स्कूलों की, तो उसमें हम ये बात रखेंगे और इसीलिए हम आपके माध्यम ये डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन या सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन जो है उनके सामने ये मांग रखना चाहते हैं कि इसका संज्ञान लिया जाए और उधर से डायरेक्शन दी जाए कि इनके Result जल्दी से जल्दी कंफर्म हो, ताकि ये जो हालात पैदा हुए हैं जल्दी से जल्दी नॉर्मल हो जाएं और हम लोग जो हैं, हमारा काम है शिक्षा देना, हम उस तरफ बढ़े, ना कि इस तरीके से हम लोगों को प्रदर्शन करने पड़े। लेकिन जब कोई बात जो है अपनी लिमिट हद से बाहर निकल जाती है तो फिर बाहर आना भी पड़ता है और उसी सिलसिले में हमारे साथी उधमपुर से बाहर निकले, परेशान हुए, तंग हुए, हम उनके साथ खड़े हैं। आगे समय के लिए अगर हमें जम्मू प्रोविंस लेवल पे भी इसके लिए अगर प्रदर्शन करना पड़ा, देखेंगे अभी थोड़ा टाइम, अगर नहीं हुआ तो आगे रणनीति हम फिर जम्मू बैठ के तय करेंगे।
जी अश्विनी सर, आपसे भी बातचीत करना चाहेंगे। इन्होंने कहा कि Result क्लियर अभी भी नहीं हुए हैं, जल्दी होने चाहिए, लेकिन क्या अब ये मामला सिर्फ Result क्लियर होने तक ही है या फिर अगर किसी ने पैसे की मांग की है, अगर की है, क्योंकि ये आपके आरोप हैं, तो क्या ऐसे में इंक्वायरी या कार्रवाई नहीं होनी चाहिए इंक्वायरी के बाद?
हाँ, इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन को देखना चाहिए कि क्यों पैसों की मांग की गई है, तो आगे से ये ना हो ऐसा।
कहीं ये
पैसों की मांग है, ऐसे आगे से ना हो। ये तो करप्शन को बढ़ावा देने वाली बात है।
कहीं ये ऐसा सिस्टम का हिस्सा तो नहीं है, क्योंकि आप भी इससे डील करते हैं, ऐसा Reasi में कभी ऐसा?
नहीं, Reasi हमारे में कभी ऐसा नहीं हुआ। अभी हमारा Result अभी कंफर्म हुआ है, उन्होंने तो हमसे पानी भी नहीं पिया, उल्टा उन्होंने हमें पानी पिलाया है और, और बड़ी अच्छी तरह से हमारा जो Result था, अच्छी तरह से फॉर्मेलिटीज देखी और हमारा Result कंफर्म कर दिया।
जी जी सर, आप क्या कहेंगे, इंक्वायरी होनी चाहिए? मामला क्योंकि मीडिया में भी आया है, सिर्फ Result क्लियर करवाना आपकी मांग है या फिर इंक्वायरी होनी चाहिए और भविष्य में ऐसा?
रूट कॉज पे जाना चाहिए कि ऐसा क्यों होता है, बस क्वेश्चन ये है, ऐसा होता क्यों है? अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट सभी अपने अपने काम करते हैं और सब मैक्सिमम सही कर रहे हैं, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ ऐसा होता है, लेकिन वो नहीं होना चाहिए। और मैं तो ये चाहूँगा कि इसकी टोटल रूट कॉज तक जाना चाहिए, कि इंक्वायरी होनी चाहिए कि पता चले कि क्या वजह क्या है, एक्चुअल क्या हालात बने हैं या क्या वजह हुई है जिसकी वजह से ये सब उनको करना पड़ जाता है।
जी, वहाँ पे हमने ये सुना कि काफ़ी स्कूलों ने पैसा दिया भी है, तो ऐसे में जब स्कूल वाले पैसा देंगे तो वो पैसा बच्चों की फीस से वापस लेंगे?
वो तो फिर कहाँ से देंगे? हमारे पास तो कोई एक्स्ट्रा और तो पैसा है नहीं, तो बच्चों की जो फीस लेते हैं, जो हमारे पास एनुअल चार्ज है, उसी पे वो एक्स्ट्रा बढ़ाएंगे, तो जो देने के लिए तो उसी से वो स्कूल वाले चलाएंगे, और कोई दूसरा गवर्नमेंट तो हेल्प करती नहीं है। ऊपर से जो गवर्नमेंट के जो ऑफिसर हैं, हमें जो प्रताड़ित करते हैं, हमारे से डिमांड करते हैं, हम कहाँ से देंगे पैसा? ऑलरेडी हम 2 साल पहले बड़ी कोविड से उभरे हैं, बड़ी मुश्किल से थोड़ा हमारा स्ट्रीम लाइन पे काम आया है, तो लेकिन ये हेल्प करने के बजाय ऊपर हमें हमारे स्कूल वालों को प्रताड़ित कर रहे हैं, उनको परेशान कर रहे हैं, ताकि मजबूर होकर वो पैसा देने के लिए मजबूर किए जा रहे हैं ना उनको। तो कि बाकी डायरेक्टर साहब का जो ऑर्डर था उनको ये सुपरसीड कर रहे हैं, उनसे अपना अलग से फॉर्मेलिटीज़ मांग रहे हैं, कहीं तो कहीं तो गलत तो है ना ये। तो पैसा कहाँ से लाना फिर? बच्चों पे ऊपर उसका बर्डन पड़ना है और कहाँ पड़ना है, हमने तो वहीं से लेनी है फीस।
कोविड के बाद कोई रिलैक्सेशन कुछ माफ़ हुआ आपका, कोई फॉर्मेलिटीज़ जो आपके द्वारा दी जाती थी या कुछ भी ऐसा कोई फैसला लिया गया था?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो कोविड के समय आ, मतलब हम सब परेशानी में थे और पूरा देश, पूरे लोग, पूरी जनता थी परेशानी में, जैसे कैसे वो समय निकला। और अब कोविड नहीं है, स्कूल अच्छे तरीके से चलना शुरू हुए, हम भी खुश हुए। उससे देखो लॉस अल्टीमेटली किसका हुआ, बच्चों का। अब जो हमने देखा है बच्चे टोटली भूल चुके थे, इवन के लिखना तक, पढ़ना तक भूल चुके थे। दोबारा से अब जो हमने अप्रैल से क्लासेस स्टार्ट हुई हैं तो एक तरीके से जैसे बच्चों को शुरू से पढ़ाया जाता है उस तरीके से उनको हमें देना पड़ रहा है, एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ रहा है, तब जाके वो थोड़ा स्ट्रीमलाइन हो रहे हैं। लेकिन अभी भी दिक्कत है, इसमें समय लगेगा। ये नहीं है कि बच्चों का जो लॉस हुआ है वो एकदम से 2 साल का लॉस आप ही समझोगे बहुत बड़ा लॉस होता है। जो उसने मान के चलो उस टाइम वो थर्ड क्लास में था, तो अब वो आगे सीधे फिफ्थ सिक्स्थ में पहुंच गया, तो वो 2 साल का जो उसका गैप है वो कैसे कवर कर पाएगा? मुश्किलें तो हैं, लेकिन उसकी हमारी ड्यूटी है और हमारे टीचर्स उसमें बड़ा एफिशिएंटली काम कर रहे हैं, उन्होंने किया है। तो कोशिश कर रहे हैं कि भाई अच्छे सिस्टम से चले। गवर्नमेंट की तरफ से जो कोविड में जो राहत मिलनी चाहिए थी Private School को भी, वो नहीं दी गई। चलो अब वो समय बीत गया, लेकिन आगे इस तरीके से चीज़ें ना हो, हम ये चाहते हैं कि हमें स्मूथली काम करने दिया जाए अच्छे से, जो हमारा एक काम करना है कि
डायरेक्टर से मुलाकात हुई थी उधमपुर के इंसिडेंट?
उन्होंने हमारे उधमपुर की और हमारी जो टीम है स्टेट बॉडी, वो उनसे मिले थे। डायरेक्टर साहब के भी संज्ञान में वो बात लाई गई है और अभी देखते हैं अगर उसके ऊपर कोई नई एक्शन होता है तो हम आगे की रणनीति इसके ऊपर फिर जम्मू में बैठक करके तय करेंगे, उसके बाद फिर बताएंगे कि आगे हम किस तरीके से
अब सवाल ये तो आपकी बात थी, अब सवाल ये भी उठ रहा है Private School पर, कुछ पेरेंट्स बता रहे हैं कि छुट्टियों में भी इक्का दुक्का स्कूल जो हैं वो ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, इसे क्या सही मानते हैं? क्योंकि आदेश तो कुछ और ही कह रहा है, आदेश में तो छुट्टियां हैं और इस तरह की क्लासेस नहीं ले सकते।
क्लासें नहीं ले सकते हैं, लेकिन उसमें जैसे मैंने बताया आपको कि जो लॉस हुआ है, अगर उस लॉस को कवर करना है, ऐसे में भी हो सकता है रेगुलर शायद कोई स्कूल ना ले रहा हो, हो सकता है वीकली कोई ले रहा हो, जैसे उनको होमवर्क दिया गया हो, तो मे बी उस होमवर्क के बारे में हफ्ते में एक बार वो अगर पूछ रहे हैं तो इतना मुझे लगता है चलना चाहिए। अगर पेरेंट को लगता है कि भाई नहीं, ये भी नहीं होना चाहिए, तो चलना तो अल्टीमेटली देखो बच्चे और पेरेंट के उसी पे है। अगर किसी को लगता है कि नहीं होना चाहिए तो अगर कोई ऐसी बात आती है तो स्कूल वालों को कह दिया जाएगा कि भाई अगर कोई पेरेंट इस पे ऑब्जेक्शन ले रहे हैं तो इसको बंद कर दिया जाए।
आपकी एसोसिएशन की तरफ से कहा जाए?
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, चलिए। तो उधमपुर में जो पैसे मांगने का मामला सामने आया था, ये आरोप हैं जम्मू कश्मीर Private School Association के, उस पर इंक्वायरी होनी चाहिए और इंक्वायरी के बाद जो भी सामने आता है, अगर कोई दोषी पाया जाता है तो उस पर कार्रवाई भी होनी चाहिए ताकि भविष्य में इस तरह की घटनाएं ना हो। तो चलिए, फिलहाल इस कवरेज में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, धन्यवाद।
धन्यवाद अंचल जी।